जैसे ये बक्रे आप देख रहे हैं इनका जो शारीरिक बनावट है इनके जो शरीर का कलर है वो अन्य बक्रे और बक्रियों से बिल्कुल भिन मुख्य रुप से सुन्भद्र, चतीजगर्ण, जारखंड, वारनसी, मिर्जापूर इन जिलों में पाई जाती है हमारा जो पेंद्रिय बक्रियों संधान संस्थान है इस नसल के उपर कारे कर रहा है इस नसल के सरक्षन अब हम इसको नया नाम देने का पुरा प्रयास कर रहा है जिसके लिए हमने तीन वर्ष से इसके डाटा कलेक्शन पे पूरा कारे किया है छेत्र में जाजा के भ्रमड कि साथी साथ बहुत सारे जो किसान वहां के सोनभद्र के हैं जो इसे मुख्यता पालते हैं जिनके द्वारा इस नसल को विक्सित किया गया है उनका हमने संपूर संकलन सूची का संकलन किया है और हमने इस पर एक फूरी डॉकुमेंटरी बनाकर डॉकुमेंट बनाकर NPAGR जो की गोट रजिस्ट्रेशन के लिए इंडिया में उसको डॉकुमेंट संबिट किया है यह कौन सी नसल है इस नसल को हम क्योंकि सोनभद्र में सबसे अधिक पाई जाती है तो हमने इस नसल का नाम सोन पर ही नसल रखा है क्या किनी दो नसल के मिक्स करके एक यह नई ब्रीड तय प्यार की गई है कुछ ऐसा है पिछारखन तक पहुचाती साथी साथ में विगत 50 वर्श पूर एक बरारी नसल की वस्प्षि अधिन हुआ कर्थी है उसको वहां पर किसानों के वितरन के लिए लाया गया परश्वालन गवार वहां वित्रिद्र वित्रित की गई तो वहाँ की जन जातियों ने वेरारी और ब्लैक बेंगॉल नसल को क्रॉस कराकर ये नसल विक्सिती है और ये नसल बहुत ही अच्छी है या हम कह सकते हैं इसमें रोग प्रतिरोधक शमता बहुत बढ़िया है ये वहाँ के पहाडी जल्वायू में पत्रीली जल्वायू में रहने के लिए बहुत सक्षम है और इसकी खूबी है कि ये एक बार में दो तीन चार बच्चे तक देती है चार बच्चे तक चार बच्चे देने का कितना एवरेज होगा इसका इसका चार बच्चे देने का एवरेज हम कह सकते हैं कि बाइस परसेंट तक लगबग बच्च और 88% बक्रियां जो है 80-88% तो दो बच्चे देती ही देती हैं इनकी अगर पहचान की बात करें अगर कोई इनको खरीदने जाता है और तो इसकी कैसे पहचान कर सकता है कि हम असली सोन पर ही खरीद रहे हैं इसको हम विशेश इनके शारीरिक बनावट के अधार से पहचान सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं कि इनका आकार मध्यम टाइप का है और इनके जो शरीर का रंग है वो बहुत ही specific टाइप का है इनके गले के चारों काले बाल पाये जाते हैं और जो वर्टिप्रल कॉलम होती है या कह सकते हैं रीड की हटी उस पर भी आखीर तक काले बाल पाये जाते हैं इनके पैर और पूच काले से भूरे रंगे होते हैं और इनके सींग जो हैं वो बाहर की तरफ नुकीले पैने हो इनका ज़ ‑‑ बकरिया बहुत ने हमें बताया कि वहां के लोगोंनु कि दूर को दूर भाहत बढ़ियाChaван मीट के लिए और शुत है तो लोगों ने कहा कि इनकी मीट क्वालिटी बहुत बढ़िया है लोग इसका मीट अधर बक्रियों के तुल्ला में 200 रुपए किलो अधिक पैसे देकर खरीदते हैं अगर वेट की बात करें जैसे कि मीट के लिए तो बक्रा जो है वो वेट के हिसाब से ही बिकता है उसी हिसा एक साल से डेड का बखरा उसका वर कीठ तो बहुत बड़ी नसल है उसका वजन 45 किकी अगर दूध की बात करें तो दूध की बात करते हैं तो इसमें दूध पादकत्ता काफी कम है मैंने आपको पहले बताए कि ब्लैक बेंग्वॉल से जनिध बक्तर है तो ब्लैक बेंगॉल में जिस तरह से दूद की मात्रा कम कर जाती है वैसे ही इनकी मादाओं के अंदर दूद की उत्पादन शमता कम है लेकिन मीट क्वालिटी बहुत अच्छी है कम समय में ही एनिमल व्यस्क हो जाते हैं कम समय में ही व्यस्क भार ग्रहन कर लेते हैं तो हमें ज उसे साथ महीने में जो बक्रियां है वो при πο्रे पे आ जाती है है शाल भर के अंदर ही गाभीण हो जाती है और साल के अंदर यह बठ्शें भे दे देती है तो का dalी इनकी प्रोलिफिकेसी बढ़ती है यह गाती हैं पहलें ने तो उसह सान्व से का पालण और कहां कहां किया जा सकता है किस तरह के वातावरण में इस को पहला जा सकता है आहीज यहां परहत कि अदिक क्रशवानकी नहीं हो रही है क्रशी प्रच्छेक्तर नहीं है जहां बहुत उप्यूप्त चारे हम बोकर नहीं उगा सकते जो ऐसी जमीने हैं जो पहाडी है थोड़ी पठारी है जहां जंगल प्रचुर मात्रा में हैं जहां विभिन प्रकार के व्रक्ष पाये जाते हैं इनको हम उनकी ट्री लॉपिंग पे या बहुत आराम से पाल सकते हैं विशेश प्रकार का चारा उगाने की आवशक्ता नहीं है तो ऐसे सभी जगह जहां पे समतल स्थान नहीं है पठारी और जंगली छेत्र हैं उन जगह हम छतीज गड़ में जार खंड में सोन भद्र में मिर्जापूर की टोप्रफी इन बकरियों का आजवीका के संचालन में बहुत ही महतपूर योगदान है वो लोग ट्राइबल होते हुए भी इनको बहुत ही भली भाती से 120-160-90 इतनी संख्या में प्रचुर मात्रा में पाल रहे हैं तो टोक्टर जेतना क्या उमीद की जा सकती है कब तक ये ब्रीड जो जो फॉर्म है वो अगस्त के फर्स्ट वीक में सम्मिट कर दिया है अब उसका प्रॉसेस थोड़ा लंबा होता है दो तीन रिव्यू मीटिंग होती है फिल्ड की विजिट होती है कि वाकरी में विसेश गुण है या नहीं है इन सब चरणों के संपूर्ण होने के बाद ही इस बीड को रेजिस्ट्रेशन हो पाना संबाव है